नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth SaGa। Twelfth of September 2024 आज था थर्सडे का दिन, निफ्टी 50 की वीकली एक्सपायरी का दिन। आज के ट्रेड के बारे में बात करें उससे पहले कल के ट्रेड के बारे में बातचीत कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे, बड़े ही इंटरेस्टिंग कमेंट्स थे, पढ़ने में मुझे भी बड़ा मज़ा आ रहा था। दोस्तों कल के दिन हमने 50,900 का पुट कैरी फॉरवर्ड करा था, बट यहाँ पर ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि कल के दिन जो हमने ट्रेड कैरी फॉरवर्ड किया था that was a winning position, उसमें मैं ऑलरेडी प्रॉफिट में था। तो आज के दिन मार्केट एक माइल्ड पॉजिटिव ओपनिंग के साथ ओपन हुआ और हमारा जो प्रॉफिट थे वो प्रॉफिट तो ऑफकोर्स चले गए थे, बहुत माइनर सा लॉस था जिसमें कि हमने अपनी पोजीशन को एग्जिट किया। लेकिन दोस्तों आपको मालूम है कि हम लोग we win big, we really win big. और कल के दिन जब मैंने अपनी पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड किया था तो I was very much sure कि ये प्रॉफिट मेरे हाथ से जा सकता है, जो कि मैं जनरली करता नहीं हूँ। I don't let the profits go away. Notwithstanding दोस्तों आज हम लोग ने बात करा था, आज हम लोग ने ट्रेड लिया था 51,800 का कॉल ऑप्शन, और वो भी उस समय जब निफ्टी बैंक ट्रेड कर रहा था 51,400 के लेवल पर। दिस वाज द टाइम जब हमने आपको अपडेट किया था टेलीग्राम चैनल पे कि यहाँ पर एक सॉलिड Short Covering होने वाली है, और उस Short Covering के बाद जब यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ तभी हम लोगों ने अपनी पोजीशन को क्रिएट किया था। अगर बात करें निफ्टी बैंक के बारे में तो ऑलमोस्ट 51,850, 51,000, ऑलमोस्ट 900 टच करने वाला था। बहुत ही सॉलिड अपसाइड हुई, हमारा जो प्रीमियम था ऑलमोस्ट क्लोज टू डबल हो गया था। तो दोस्तों ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो आज के दिन मॉर्निंग में जो ट्रेड था उसको अगर आप इंक्लूड भी कर दें सो एटलीस्ट 60 टू 70% का प्रीमियम गेन आज के दिन भी हमने लॉक इन किया है। कभी-कभी कुछ ट्रेड्स हम लोग मस्ती में लेते हैं जिसमें कि हम लोग कुछ मज़े कर सकें। हमेशा हर सब में आ, पैसा अर्न ही नहीं करना होता, कुछ ट्रेड्स में मज़े भी लेने होते हैं ना। There is no, there is no risk, if there is no risk there is no reward, if there is no risk there is no fun. वहीं दोस्तों बात करें हम लोग निफ्टी 50 के बारे में तो निफ्टी 50 में आज के दिन 450 पॉइंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाई पड़ी, और ये चीज़ हमको काइंड ऑफ क्लियर था कि जैसे ही 25,330 के लेवल्स ब्रीच करेंगे एक सॉलिड Short Covering दिखाई पड़ेगी। निफ्टी 50 के चार्ट को हम लोग सेपरेटली स्टडी करेंगे। निफ्टी बैंक के बारे में बात करें 762 पॉइंट्स की तेज़ी दिखाई पड़ी। Always carry some calculated amount of risk, carry some spice in your life. बिना रिस्क के बिना स्पाइस के कैसे जियोगे दोस्तों? Of course, of course that should be your winning position, there should be some rational. और उसके बाद अगर आपको मालूम है कि आपके अंदर स्किल है तो will be able to come back very very strongly. दोस्तों बात करते हैं हम लोग ग्लोबल मार्केट्स की। सो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं डाउ जोन्स ट्रेड कर रहा है 47 पॉइंट्स प्लस और गिफ्ट निफ्टी ट्रेड कर रहा है 15 पॉइंट्स नेगेटिव। यूरोपियन मार्केट्स में भी पॉजिटिविटी दिखाई पड़ रही है। दोस्तों बात करें हम लोग एडवांस डिक्लाइन रेशो की, आउट ऑफ 2300 Stocks करीब 900 Stocks डिक्लाइन करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। एडवांसिंग Stocks है 1540 प्लस, जो कि बताता है कि मार्केट आज बुल्स के फेवर में था। दोस्तों यहीं पर मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ और दिखाना चाहता हूँ, और वो है दोस्तों F I I D I data. कल के दिन जब मार्केट में वीकनेस दिखाई पड़ रही थी, ऐसा लग रहा था मार्केट में गिरावट होगी, कल के दिन भी एफ आई आईज ने बाइंग करी थी और दोस्तों मुझे ऐसा लग गया था कि एफ आई आईज के द्वारा बाय किया जाना ये एक बुलिश साइन है। आज के दिन दोस्तों एफ आई आईज ने बाइंग करी है 7700 100 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की, स्पेशली तब जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर है। तो दोस्तों एफ आई एस बाय तब करते हैं जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर होती है, because they are betting on strength. They are of course betting on value, no doubt about it, but they are betting on strength of the entire market. तो दोस्तों इस समय जब मार्केट ऑल टाइम हाई पर है, एफ आई एस के द्वारा बाय किया जाना मार्केट को एक बहुत बड़े पॉजिटिव सिग्नल को दर्शाता है। सो दोस्तों मार्केट आज किस कदर बुलिश थी आप उसको इसकी पास से समझ लीजिए कि आज के आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें तो जिन stocks में गेन दिखाई पड़ रहा था निफ्टी फिफ्टी के हंड्रेड परसेंट stock, मतलब पूरे के पूरे पचास stock आज के दिन तेज थे, एक भी stock ऐसा नहीं था जिसमें कि गिरावट हो। सो दोस्तों this is this is showing the kind of bullishness in the market. अब दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें सर कहेंगे, आप तो कहेंगे कि सर कल के दिन तो आपको वीकनेस दिखाई पड़ रही थी, आप अपना पुट कैरी फॉरवर्ड करके लेके कहते हैं। दोस्तों सिंपल सी बात है, अपन को जो ट्रेड दिखाई पड़ता है सामने हम वो एक्शन लेते हैं। अब दोस्तों आज के दिन हमको पॉजिटिव माहौल दिखाई पड़ा तो हमने fifty one thousand eight hundred का कॉल ऑप्शन बाय किया। अब दोस्तों आज के दिन हमारा क्या भी निकल करके आ रहा है उसको हम आपके आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। भाई सिंपल सी बात है, गाड़ी जब ऑन करते हो, हेडलाइट ऑन करते हो, जितना आपको जितनी रोशनी पड़ रही, जितना रास्ता दिखाई पड़ रहा है उसके हिसाब से चलो, आगे क्या होगा उसको जब आगे पहुंचेंगे तब आगे देखेंगे। फिलहाल दोस्तों आज के दिन के बारे में बात करें, हिंडाल्को में चार साढ़े चार परसेंट की तेज़ी, भारती एयरटेल में साढ़े चार परसेंट की तेज़ी, N T P C, Shriram finance, M N A were the other top gainers. वहीं पर बात करें दोस्तों लास्ट एक हफ्ते में जहां पर सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्मेंस है उसमें लीड कर रहा है डिवीएस लैब जो कि ऑलमोस्ट एट परसेंट के आसपास ऊपर है। इसके अलावा Bajaj Auto is almost close to seven percent up, Bharti Airtel, L T M, Shriram finance are the other top out performers. Under performing stocks के बारे में बात करें लास्ट एक हफ्ते में जब से ज़्यादा जिसकी धुलाई हो चुकी है वो है टाटा मोटर्स। अब दोस्तों टाटा मोटर्स में जो लेवल दिखाई पड़ रहा है वो है नाइन हंड्रेड टू नाइन हंड्रेड ट्वेंटी। अब दोस्तों जैसा कि मैं आपको बताया कि कोशिश तो मार्केट की रहेगी इस लेवल तक टाटा मोटर्स को लाने की, but there is no guarantee कि ये लेवल टच होगा, क्योंकि ऑलरेडी अपने हाई से जब stock ऑलरेडी दस परसेंट के आसपास गिर चुका हो तो वहाँ पर थोड़ी सी वैल्यू बाइंग डेफिनेटली दिखाई पड़ती है। ओ एन जी सी साढ़े छः percent, H D F C life, B P C L, S B I were the other top stocks जहाँ पर लास्ट एक हफ्ते में धुलाई हो चुकी है। अब दोस्तों बात करते हैं किन stocks में हैवी एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। सो दोस्तों अगर आप देखें तो banking stocks are on fire, जहां पर पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज है। Kotak Mahindra bank, Axis bank, ICICI bank, तीन stocks जिसमें कि हैवी एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है as compare to previous day. इसके अलावा नेस्ले एंड एच यू एल दो एफ एम सी जी के stocks हैं जहां पर अच्छा एक्यूमुलेशन दिखाई पड़ रहा है। सो दोस्तों जैसा कि मैंने आपके साथ पहले भी चार्ट को स्टडी किया तो और चीज़ डिस्कस करी थी कि निफ्टी फिफ्टी के लिए जो क्रूशियल लेवल है वो है twenty five thousand three hundred thirty, जिसके ऊपर ब्रीच करते ही आपको पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट करनी चाहिए। ऑन the contrary नीचे के लेवल पे ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड है, जिसके ब्रीच करने के बाद आपको नेगेटिविटी की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। दोस्तों it's been almost ten days, अगर आप देखें तो मार्केट ने ना तो ये जोन ब्रीच किया और ना ही ये जोन।
आज के दिन निफ्टी फिफ्टी ने 25,330 के इस इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर क्लोजिंग दी है। क्लोजिंग हुई है 25,388। अगर आप मुझसे पूछें क्या व्यू निकल करके आ रहा है, तो दोस्तों ये व्यू तो बुलिश निकल करके आ रहा है। दोस्तों इसमें एक मेरा कोई लेना देना नहीं है, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है, जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो आपके सामने है। But this data is on the closing basis. अगर आप बात करें आज के जिस प्रकार का प्राइस सेशन हो रहा था, तो दोस्तों प्राइस सेशन के हिसाब से 25,314 पर क्लोजिंग हुई है। सो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि कल के दिन मार्केट क्या इस लेवल को सस्टेन कर पाती है। अगर सस्टेन कर पाती है तो दोस्तों आपको नेक्स्ट लेवल की तैयारी करनी चाहिए ढोल ढोल और नो मंजीरे के साथ, जो कि आने वाला है 25,800 and thereafter the next level which is coming is 26,200। So overall market ने इस इंपॉर्टेंट लेवल्स को ब्रीच करके एक स्ट्रेंथ को दर्शाया है। वहीं निफ्टी बैंक के बारे में बात करें सो निफ्टी बैंक में दोस्तों जो इंपॉर्टेंट लेवल था वो था 51,800, जिसको कि टच कर लिया निफ्टी बैंक ने। अब दोस्तों जब निफ्टी बैंक ट्रेड कर रहा था 51,400, तब हमने 51,800 की कॉल ऑप्शन बाय करी थी, तो आप समझ सकते हैं, और 51,800 इन द मनी हुए। क्या प्रिसीजन है हमारे सिलेक्शन ऑफ स्ट्राइक प्राइस में। दोस्तों ये चीज़ आपको सीखनी पड़ेगी। सीखना चाहते हो दोस्तों तो थोड़ा समय देना पड़ेगा और हमारे और क्लोज आना पड़ेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर Wealth SaGa कोर्सेज के ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। सो, कैसे ये प्रिसीजन आपके अंदर आ सकता है, you have to learn. So जैसा आपको निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पर दिखाई पड़ रहा है, similar chart of similar kind of price action आपको निफ्टी बैंक में भी दिखाई पड़ रहा है। लास्ट के फिफ्टीन मिनट में अपने इंपॉर्टेंट क्रूशियल 51,800 के लेवल के थोड़ा सा नीचे क्लोजिंग हुई है। बट अगर आप मुझसे पूछें इसका मतलब क्या है, इसका मतलब बुलिशनेस ही दर्शा रहा है। सो दोस्तों कल के दिन अगर ये लेवल सस्टेन होता है 51,800 के ऊपर निफ्टी बैंक सस्टेन करता है, तो दोस्तों you should be expecting even more high upside और आपको लाइफ टाइम हाई के लेवल्स की तैयारी करनी चाहिए। अब दोस्तों जो लोग ये पूछना चाह रहे हैं कि आफ्टर ऑल मार्केट में एकदम से क्या हो गया, तेज़ी कैसे आ गई, तो दोस्तों कल के दिन कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आई थी यूएस की तरफ से, जहां पर ये अनाउंस किया गया था कि इस बार इस ईयर के एंड तक यूएस फेड 1.25% का इंटरेस्ट रेट कर सक, कम कट नो, कट कर सकता है, जी कम कर सकता है। और इनफैक्ट यूरोपियन जो बैंक है वहाँ पर भी रेट कट की न्यूज़ आ रही है, जहाँ पर 25 बेसिस पॉइंट्स के रेट को कट किया गया है। तो दोस्तों रेट कट की न्यूज़ को पॉजिटिव नज़रिए से देख करके मार्केट ने थोड़ा सा लिक्विडिटी के चलते एक पॉजिटिव हेड हेड्स अप दिया है। वहीं दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि आफ्टर ऑल अभी प्रेजेंट मार्केट में स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ क्या चल रही हैं, तो दोस्तों सबसे पहला स्टॉक जिस पे कि आपकी नज़रें होनी चाहिए वो है एच पी एल पावर। अच्छा, एच पी एल पावर से पहले मैं आपको पी एन गाडगिल या फिर पी एन गाडगिल के जो आई पी ओ का एलोकेशन है वो दिखा देता हूँ। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो जो टोटल सब्सक्रिप्शन हुआ है वो हुआ है 63 टाइम्स मैसिव, जितना कि बजाज हाउसिंग फाइनेंस में हुआ था। और दोस्तों प्राइस बैंड था 456 और ऐसा देखा जा रहा है करीब करीब 70% का ग्रे मार्केट प्रीमियम आपको मिलता है वो दिखाई पड़ रहा है। और मैं तो हमेशा पहले दिन से आपको बोल रहा हूँ दोस्तों, इस समय जब लोगों की नज़रें भी नहीं थी इस पर, तब से हम लोग इस आईपीओ को लेकर के पॉजिटिव हैं। और इसके पीछे दो रीज़न है पॉजिटिव होने के। सबसे पहली चीज़ तो प्रीमियम तो है ही, बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अगेंस्ट इसमें एलोकेशन मिलने के चांसेस भी ज़्यादा हैं। और दोस्तों अगर आपको एलोकेशन वैसे भी ज़्यादा चाहिए तो आपको ये समय होता है दोस्तों जब आपको फ्री डीमैट अकाउंट्स वगैरह ओपन करके अपने तैयार रखने चाहिए। ये तो नहीं, ये नहीं कि जब आईपीओ सर पे आ गया। So free of cost demat account open करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, मेक यूज़ ऑफ दैट, ताकि आप उसमें multiple you know application apply कर सकें। और एक बार भी लग गया, मतलब पाँच में से एक आईपीओ भी लग गया तो तो मज़े मज़े अगले आने वाले दस सालों का ईएमसी निकल जाता है। फिलहाल जो लिंक दिए हैं उसमें तो कोई एमसी भी नहीं है, so you just have to open and thereafter keep cracking. दोस्तों हमने बात करते हैं हम लोग कुछ और स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ की। पहला स्टॉक है एचपीएल इलेक्ट्रिक, जिसमें कि कंपनी को 143.77 करोड़ का ऑर्डर मिला है, 140 ऑलमोस्ट क्लोज टू 144 करोड़। अब दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए एचपीएल इलेक्ट्रिक का काम क्या है, स्मार्ट मीटर्स लगाते हैं वो, तो स्मार्ट मीटर्स का इनको लेटर ऑफ अवार्ड मिला है, जो कि इनके रेगुलर कस्टमर्स आते रहते हैं, तो रेगुलर बिजनेस है इनका, तो वहाँ पर इनको एक बेहतरीन ऑर्डर मिला है। स्टॉक के बारे में बात करें, स्टॉक में आउटलुक अभी भी पॉजिटिव ही दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक का जो ट्रेंड है वो हायर हाइस का बना हुआ है। सो दोस्तों जो लोग इसमें बने हुए हैं मेरे हिसाब से टिके रहें, बने रहें स्टॉक में, और भी पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। नेक्स्ट होगा दोस्तों एम एंड एम, जिसमें कि बिजनेस अपडेट ये आ रही है कि अगस्त का जो टोटल प्रोडक्शन है वो 9.9 परसेंट ऑलमोस्ट 10 परसेंट के आसपास ऊपर है। वहीं अगस्त के टोटल सेल्स के बारे में बात करें तो अगस्त के टोटल सेल्स 8.5 परसेंट ऊपर है, एक्सपोर्ट्स 26.3 परसेंट ऊपर हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और स्ट्रॉन्ग अपडेट आ रही है। इनफैक्ट स्टॉक के बारे में बात करें, स्टॉक ऑलमोस्ट 3000 के लेवल से 10 परसेंट करेक्ट भी कर चुका है और वहाँ से एक फ्रेश अपसाइड के लिए तैयार होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अब बाय करना ही नहीं करना, that happens to be totally your choice. Next stock दोस्तों जिस पे आपकी नजर होनी चाहिए, स्टॉक का नाम है मामा अर्थ, जिसमें कि आज के दिन एक ब्लॉक डील होनी थी, मॉर्निंग अपडेट में आपको बता दिया गया था। और स्टॉक में दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें तो स्टॉक पे प्रेशर दिखाई पड़ने के चांसेस ज़्यादा हैं आगे भी, क्योंकि अगर आप स्टॉक को देखें तो स्टॉक का ये सपोर्ट लेवल है। Can you see this? यहाँ पर आके स्टॉक सपोर्ट लेता है and is very likely the stock में take support here which is somewhere close to four sixty. तो यहाँ पर स्टॉक में करीब करीब पाँच पाँच दस परसेंट की गिरावट की एक्सपेक्टेशन और रखनी चाहिए, क्योंकि यही ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है जिसके ऊपर you know stock एक बेस लेता है। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो स्टॉक में थोड़ी सी वीकनेस की पॉसिबिलिटी आगे भी है। वहीं बात करें दोस्तों मारुति सुजुकी की, जिसमें कि मॉर्निंग अपडेट में हमने आपके साथ डिस्कस किया था, लेकिन चार्ट डिस्कस नहीं किया था, तो इसलिए मैं आपको चार्ट आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं मारुति सुजुकी का, जिसमें कि मारुति सुजुकी ने स्विफ्ट की सीएनजी कार को लॉन्च किया और बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइस में, just 8.2 lakhs. This is the of course ये, ये स्टार्टिंग प्राइस है और ऑफ कोर्स जैसे जैसे मॉडल बढ़ेगा, फैसिलिटीज़ बढ़ेंगी तो प्राइस भी कॉस्टली होगा। स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों तो स्टॉक पिछले करीब करीब छः महीने से एक बहुत ही छोटे से जोन में ट्रेड कर रहा है, which is somewhere close to 12,000। मेरे हिसाब से स्टॉक पे आपकी नजरें होनी चाहिए। स्टॉक का जो पहला लेवल है वो 13,000 और अगर ये ब्रेकआउट करता है तो स्टॉक में तो sky is the limit. So this is the stock which you can be focusing at. And next stock is Bajaj Finance.
दोस्तों सिंपल सी गणित है, बजाज हाउसिंग फाइनेंस का आईपीओ सब्सक्राइब हुआ है 63 टाइम्स। जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो 100% के ऊपर चल रहा है, मतलब डबल हो जाएगा पैसा। और आपको जानकर के हैरानी होगी कि Bajaj finance, Bajaj finance Bajaj housing finance में 88.7% होल्ड करता है। मतलब जितना भी बजाज जितना भी बजाज फाइनेंस होल्ड कर रहा है उसकी वैल्यू डबल हो जाएगी straight away on listing date, है ना। अगर आप समझ लो कि मैं 100% अगर 100% का जो प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट प्रीमियम, अगर मान लो 100% भी नहीं होती है, तो अगर अगर आप समझ लो सीधे सीधे अगर आ, अगर 50% भी जंप हो जाता है तो जो बजाज फाइनेंस की होल्डिंग है वो सीधे सीधे 5% बढ़ती हुई दिखाई पड़ेगी। और अगर कहीं 100% हो गया तो करीब करीब 9 से 10% के आसपास बजाज फाइनेंस की जो जो वैल्यू है, जो होल्डिंग वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। सो दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें तो Bajaj finance is a great great stock to buy. Specially दोस्तों आपको ये stock उस प्राइस पे मिल रहा है जिस प्राइस पे stock 2021 में ट्रेड कर रहा था। दोस्तों ऐसा है, मैं stock में आपको बार बार समझा नहीं सकता, आपका डिसीजन है आपको क्या करना है। जो मुझे लगता है, जो मुझे समझ में आता है, जो मुझे ठीक लगता है, मैं आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ। और अगर आपको ठीक लगता है तो ठीक है, अगर आपको नहीं लगता है you can avoid it, but do discuss with your financial advisor before investing. और इसके अलावा हमसे अगर जुड़ना चाहते हो, make use of the links which are there in the description. Thank you so very much. Bye.